तो नमस्कार, आरबीआई ने डिजिटल करेंसी को लॉन्च कर दिया है। जैसे आप अपने पैकेट में फिजिकल रुपये रखते हैं, उस तरह से आप अपने फ़ोन में डिजिटल तरीके से नोटों को रख सकते हैं। यहाँ पे सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी दो तरीके से काम करेंगे। Central bank digital currency wholesale के लिए भी काम करेंगे, central bank digital currency retail के लिए काम करेंगे, यानी कि हम और आप। यहाँ पे दो तरीके से ई रुपये को आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति को ट्रांसफ़र कर रहे हैं ई रुपये, तो वहाँ पे पर्सन टू पर्सन आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। अगर आप किसी दुकान में जाके कोई भी सामान खरीदारी करते हैं तो उस दुकानदार वाले को अगर आप ई रुपये ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पे पर्सन टू मर्चेंट फॉर्मेट में आपको ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। अगर आपके पास फिजिकल नोट एक सौ रुपये है तो वही अगर आप डिजिटल वॉलेट करेंसी में लोड करवा लेते हैं, यानी कि बैंक से इशू करवा लेते हैं, तो उसका वैल्यू उतना ही रहेगा जितना वैल्यू आपके फिजिकल नोटों की है। दोस्तों, कई बार सवाल ये आता है, क्या हमें डिजिटल करेंसी ई रुपया वॉलेट में अगर ई रुपया रखते हैं, हम अपना पैसा रखते हैं, क्या हमें ब्याज मिलेगा या नहीं? तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप नोट पेपर वाले बैंक में जमा करते हैं तो वहाँ पे आपको ब्याज दिया जाता है, लेकिन डिजिटल करेंसी ई रुपया वॉलेट में अगर आप पैसा रखते हैं तो यहाँ पे कोई भी आपको ब्याज नहीं मिलेगा। लेकिन एक सॉल्यूशन है, अगर आप बैंक से इशू करवाए हैं पाँच सौ रुपये के ई रुपये नोट और उनमें से आप दो सौ रुपये खर्च कर देते हैं तो आपके तीन सौ रुपये के ई रुपये नोट बच जाते हैं, तो उसे आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जब आप बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे वहाँ पे आपके पैसे पे ब्याज भी मिलेगा। कई दोस्तों को ये सवाल आता है, क्या हम अगर डिजिटल करेंसी ई रुपया वॉलेट में अगर हम मनी रखते हैं, यानी कि अपना रुपया रखते हैं, तो क्या हम फिर से अपने खाते में ट्रांसफ़र कर पाएंगे? जी बिल्कुल, ट्वेंटी फोर बाई सेवन आप जो है कभी भी अपने खाते से इशू करवा सकते हैं ई रुपये, और ई रुपये को कभी भी आप अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए मैंने अलग से एक डेमो वीडियो बनाया है, आप चाहे तो देख सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हालांकि अभी पायलट प्रोजेक्ट पे ये डिजिटल करेंसी चालू किया गया है, जैसे दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, भुवनेश्वर में ये चालू किया गया है और इन बैंकों के द्वारा अभी ये फैसिलिटी दिया जा रहा है। State Bank of India, IDFC First Bank, Yes Bank, ICICI Bank. तो धीरे धीरे सभी को ये प्रोजेक्ट जब समाप्त हो जाएगा, पायलट वन प्रोजेक्ट, तो यहाँ पे जब पायलट टू में आएंगे तो धीरे धीरे सभी लोगों को डिजिटल करेंसी ई रुपये का फैसिलिटी आप लोगों को मिलना चालू हो जाएगा। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।